नमस्कार दोस्तों, टीनेजर्स के लिए आज मैं आपके साथ स्टाइलिश फ्रॉक शेयर करने वाली हूँ। इसकी कटिंग और स्टिचिंग पूरी डिटेल में जानने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। इसके लिए मैंने ये पौने तीन मीटर कॉटन कांथा फैब्रिक लिया है और अगर आप भी इस फैब्रिक को परचेज़ करने में इंटरेस्टेड हैं तो स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर मुझे व्हाट्सअप करें। कटिंग करने के लिए सबसे पहले इस पूरे कपड़े को खोलें और खोलने के बाद पहले हम इसे एक बार चौड़ाई में फोल्ड करेंगे, जैसे मैंने दिखाया है इस तरीके से एक बार फोल्ड करें। अच्छे से फोल्ड करने के बाद इसे फिर से फोल्ड करें। अब यहाँ से हम पहले इस फ्रॉक के लिए जो स्कर्ट हम नीचे बनाएंगे उस स्कर्ट की लंबाई इसमें से निकालनी है। स्कर्ट की लंबाई है तीस इंच, उसमें हम दो इंच ऐड करके और बत्तीस इंच लंबा यहाँ से कपड़ा कट करेंगे। अब ये एक साइड का स्कर्ट है, इसी तरीके से हमें बत्तीस इंच लंबा कपड़ा एक और यहाँ से कट करना है। इस तरीके से फ्रंट और बैक पैनल के लिए हम यहाँ पर स्कर्ट कट करेंगे। अब बाकी बचे हुए कपड़े में से हमें पहले टॉप पार्ट की लंबाई निकालनी है। टॉप पार्ट की लंबाई है 14 इंच। यहाँ कॉलर वाला पैटर्न बनाएंगे तो इसलिए हमें ये 16 इंच लंबा इसमें से कपड़ा अलग करना है। इसमें से हम बैक पैनल कट करेंगे। तो बैक पैनल को साइज़ के हिसाब से इस तरीके से चौड़ाई में फोल्ड कर लें। यहाँ 36 इंच चेस्ट साइज़ है तो उसके हिसाब से मैंने इसे फोल्ड कर लिया है। जो साइड से कपड़ा निकला है उसमें से हम स्लीव्स कट करेंगे। अब देखिए इस तरीके से मैंने दो और पीसेस कट किए हैं फ्रंट पैनल के लिए, जिसकी चौड़ाई हमें दो इंच एक्स्ट्रा लेनी है प्लैकेट बनाने के लिए और लंबाई एक इंच कम लेनी है। इस तरीके से बैक पैनल और फ्रंट को सेट कर लें। देखिए ये बैक पैनल एक इंच लंबा है, जो हमने एक्स्ट्रा लिया है वहाँ पर इस तरीके से निशान लगा दें। अब हम यहाँ से मेज़रमेंट के हिसाब से मार्किंग करेंगे। शोल्डर लाइन है साढ़े सात इंच, ये कॉलर वाला टॉप है तो यहाँ से हम शोल्डर स्लोप एक इंच ड्रॉप करेंगे। एक इंच ड्रॉप करने के बाद फिर से हमें यहाँ आर्म होल लेंथ सेम लेनी है साढ़े सात इंच।
अब हम चेस्ट लाइन के लिए निशान लगाएंगे। अब देखिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा है प्लेकेट के लिए उसे फोल्ड कर लें तो आपको निशान लगाने में आसानी रहेगी। चेस्ट लाइन है 36, उसका चौथा भाग करके सिलाई का एक्स्ट्रा ले लें। यहाँ से हम आर्म राउंड का इस तरीके से शेप दे देंगे। वेस्ट लाइन है 32, उसका चौथा भाग करें और उसमें भी सिलाई का ऐड करें। अब इन दोनों मार्क्स को इस तरीके से मिलाएं। यहाँ वेस्ट लाइन पर हम करीब एक इंच तक इस तरीके से राउंड में कटिंग करेंगे, इससे वेस्ट लाइन की फिटिंग अच्छी बैठती है। अब देखिए यहाँ शोल्डर स्लोप किस तरीके से मार्क करना है। यहाँ पहले तीन इंच गले की चौड़ाई का निशान लगा दें और इस तरीके से एक इंच ड्रॉप करके शोल्डर स्लोप का निशान लगाएं। बैक पैनल में गले की लंबाई एक इंच रहेगी और इस तरीके से यहाँ पर गोलाई वाला शेप देके इसकी कटिंग कर लें। अब इसमें से हम पहले बैक पैनल को हटा देंगे। फ्रंट पैनल में जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है वहाँ पर इस तरीके से कट का निशान लगा दें, तो जब हम प्लैकेट बनाएंगे तो आसानी रहेगी। अब फ्रंट में हमें इस तरीके से करीब पौन इंच अंदर की तरफ हमें फ्रंट की कटिंग करनी है। अब हम स्लीव्स कट करेंगे। इसके लिए मैंने ये फोर फोल्ड किया हुआ है कपड़ा। स्लीव्स की जो लंबाई है वो हम 14 इंच लेंगे और चौड़ाई हम करीब साढ़े दस इंच से ग्यारह इंच लेंगे। अब इस तरीके से स्लीव कैप कट कर लें। यहाँ से हमें बिल्कुल हल्की सी कटिंग करनी है क्योंकि इसमें हम पफ स्लीव्स बनाएंगे तो ऊपर से भी गैदर्स आएंगे और नीचे से भी हमें इलास्टिक लगाना है। अब हम Stitching स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमें प्लैकेट बनाना है। जो प्लैकेट के लिए हमने एक्स्ट्रा कपड़ा रखा था उसको फोल्ड करें। देखिए जो हमने बीच का निशान लगाया था उसको इस तरीके से प्लैकेट बनाएं तो उसे बीच में रखें, बीच में सेट करके और यहाँ से सिलाई करके और प्लैकेट बनाएं। दोनों प्लैकेट मैंने इस तरीके से तैयार कर ली है। अब देखिए फ्रंट पैनल को बैक पैनल पर इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से सेट कर लें और गले की जो चौड़ाई का निशान है वो मिलाएं। गले की चौड़ाई का निशान यहाँ पर लगाएंगे और गले की लंबाई हमें तीन इंच लेनी है। अब यहाँ पर इस तरीके से हल्का सा वी शेप देकर और इस नेक की कटिंग कर लें।
अब हम दोनों पैनल्स को आमने सामने रखकर और यहाँ शोल्डर लाइन को जोड़ेंगे। शोल्डर लाइन को जोड़ने के बाद अब यहाँ नेक पर हमें शर्ट कॉलर लगाना है। तो इस तरीके से पहले गले को फोल्ड कर लें और मेज़रमेंट लें कि कितना लंबा हमें कॉलर यहाँ पर चाहिए। टेप को इस तरीके से घुमाते जाएं और मेज़रमेंट लें। यहाँ करीब आठ से एक लाइन कम हमारा कॉलर का मेज़रमेंट आ रहा है। अब कॉलर के लिए मैंने ये सीधी पेस्टिंग पेपर की पट्टी ली है। इसकी जो चौड़ाई है ये करीब साढ़े तीन इंच है। अब जितना कॉलर का मेज़रमेंट आ रहा है उतना यहाँ पर निशान लगाएं, आठ से एक लाइन कम। अब इस निशान को हम बिल्कुल सीधा भी रख सकते हैं और इस तरीके से स्लांट में भी रख सकते हैं। देखिए ये सीधा निशान है, यहाँ मैंने करीब आधा इंच बाहर की तरफ इस तरीके से टेढ़ा निशान लगाया है। अब देखिए यहाँ नीचे की तरफ से हमें करीब आधे इंच पे निशान लगाकर और इस तरीके से गोलाई वाला शेप देना है। कॉलर के ऊपर की तरफ से यहाँ पर करीब चौथाई इंच छोड़ें और इस तरीके से निशान लगाएं। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। कटिंग करने के बाद शर्ट कॉलर को कपड़े के ऊपर पेस्ट कर लें। देखिए नीचे की तरफ से मैंने इसे ग्लू से फोल्ड कर लिया है। अब इसे स्टिच करने के लिए एक और सीधी पट्टी लें और यहाँ कॉलर को तीन साइड से सिलाई लगा के तैयार करें। कॉलर को मैंने सीधा करके इसे तैयार कर लिया है। अब कॉलर लगाने के लिए टॉप पार्ट को सीधा रखें और पूरे नेक पर इस तरीके से कॉलर को सिलाई लगाकर और यहाँ पर फिक्स करें। कॉलर इस तरीके से लगाने के बाद अब हम कॉलर को पीछे की तरफ से भी इस तरीके से फोल्ड करके और यहाँ पर किनारी पर सिलाई करके और शर्ट कॉलर को तैयार करेंगे। जैसे मैंने दिखाया है इस तरीके से फोल्ड करके एक बार इस कॉलर को आयरन करें। देखिए ये शर्ट कॉलर तैयार हो चुका है। शर्ट कॉलर बनाने का सबसे आसान तरीका है ये। अब स्लीव्स के लिए मैंने ये सिंगल फोल्डिंग कर ली है। स्लीव्स के अंदर हमें ये इलास्टिक लगाना है। इस तरीके से कवर करके हम पूरी स्लीव्स पर इलास्टिक लगा देंगे। दोनों स्लीव्स इस तरीके से तैयार करने के बाद अब हम स्लीव्स को यहाँ आर्म राउंड पर अटैच करेंगे। अब स्लीव्स की चौड़ाई भी हमने ज़्यादा ली है तो यहाँ शोल्डर लाइन पर इस तरीके से गैदर्स बनाकर और स्लीव्स को अटैच करें। दोनों स्लीव्स तैयार होने के बाद अब हमें स्कर्ट तैयार करना है। स्कर्ट पर भी हम इस तरीके से मशीन में गैदर्स बनाएंगे।
अब हम स्कर्ट को टॉप पार्ट के साथ यहाँ वेस्ट लाइन से जोड़ देंगे। दोनों को आमने सामने रखें और यहाँ पर वेस्ट लाइन पर सिलाई करके दोनों को जोड़ दें। फ्रंट पैनल और बैक पैनल में हमें इस तरीके से दोनों स्कर्ट टॉप पार्ट के साथ जोड़ने हैं। अब हमें इस फ्रॉक के साइड बंद करने हैं। स्लीव से लेके बिल्कुल एंड तक दोनों साइड बंद कर लें। वेस्ट लाइन पर आप यहाँ पर फिटिंग के लिए ये बेल्ट लगा सकते हैं। साइड्स बंद करने के बाद अब हम यहाँ पर करीब दो इंच तक इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। पूरी गोलाई में हमें सिलाई करके इसे तैयार करना है। प्लेकेट पर मैंने इस तरीके से बटन्स लगाए हैं। ये फ्रॉक डिज़ाइन स्टाइलिश और कंफर्टेबल है, तो इस समर इसे ज़रूर ट्राई करें। आपको मेरा ये फ्रॉक डिज़ाइन कैसा लगा ज़रूर बताएं। Thank you watching for this video.